Hello guys, welcome back to Tech HackerJi. दोस्तों आज के इस वाले वीडियो में बात करने वाले हैं, अगर आप लोग भी अपने bank account में अपने date of birth को चेंज करना चाहते हैं online ऑफलाइन, तो आज की ये वाले वीडियो आपके लिए बनाई गई। आपको बता दें कि यहाँ पर bank account में date of birth change करना बहुत ही ईजी है। इसके लिए आपको कुछ भी ऐसे ज़्यादा तीन पाँच करने की जरूरत नहीं है, आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है। सिंपल आपको यहाँ पर दो तीन प्रोसेस फॉलो करना है और आपका यहाँ पर जो है bank में date of birth change हो जाएगा। आपको बता दें कि बहुत सारे लोग online तरीका यहाँ पर ढूंढते हैं, तो मैं आपको बता दूँ कि यहाँ पर online तरीका कुछ ही बैंक्स प्रोवाइड कराते हैं, वो भी आप समझ लीजिए कि अब उनके यहाँ भी बंद हो चुका है। पहले जैसे कि आपको बता दूं, अगर आपका एसबीआई में account है तो वहाँ पर वो लोग इंटरनेट बैंकिंग के जरिए आपका date of birth update करवाते थे, बट अभी वो लोग भी इसको बंद कर चुके हैं, यानी कि आप अब उसको online अपडेट नहीं करवा पाओगे। आपको क्या करना होगा, ऑफलाइन जाना होगा। ऐसे ही पहले यहाँ पर आईसीआईसीआई bank में होता था, अब वहाँ पर भी बंद हो चुका है। कहने का मतलब ये है कि online तो तरीका आप भूल ही जाइए कि आप घर बैठे अपने date of birth को अपडेट कर लेंगे, क्योंकि आपको यहाँ पर date of birth update करना है तो यहाँ पर आपको कोई ना कोई प्रूफ देना पड़ेगा, जैसे कि आपका आधार कार्ड, आपका पैन कार्ड, आपका पासपोर्ट, आपका ड्राइविंग लाइसेंस, इन सारी चीज़ों में से कोई एक होना चाहिए जिस पे आपका जो नया वाला date of birth है वो प्रिंटेड हो और उसके बेस पे फिर आपके bank account में यहाँ पर date of birth change होगा। तो इसके लिए आपको क्या करना होगा, एक फॉर्म होगा उसको फिल करना होगा और उसके साथ अपना जो डॉक्यूमेंट होगा जिसके बेस पे आप चेंज करवा रहे हैं उसको लगाना होगा और अपने ब्रांच में जमा करना होगा। कौन सा फॉर्म होगा और उसको कैसे फिल करना है उसके लिए चलिए मैं लेके चलता हूँ आपको मोबाइल की स्क्रीन पर और वहाँ पर आपको सारी चीज़ें फिल करके बताता हूँ। तो गाइस फाइनली हम आ चुके हैं अपने फ़ोन की स्क्रीन पर और अब चलिए हम आपको बताते हैं कि कैसे आपको यहाँ पर अपने bank account में अपने date of birth को चेंज करना है। यहाँ पर मेरे पास दो bank account है। आज मैं दो bank के बारे में बात करने वाला हूँ, State Bank of India and Union Bank of India. इसके लिए आपको सबसे पहले क्रोम ब्राउज़र पे आ जाना होगा और यहाँ पर मैंने सबसे पहले ही पेज खोल के रखा हुआ है। इधर आप देख पा रहे हैं, आपको क्रोम ब्राउज़र पे आने के बाद सर्च क्या करना है, तो आपको सर्च करना है Union Bank of India K Y C form. यहाँ पर आपको इसको सर्च करना है। सर्च करने के बाद कुछ इस तरीके से इंटरफेस खुल के आया है। अब आपको ऐसे थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करना है और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिख जाएगा ये वाला के वाई सी फॉर्म का। आपको इसको जो है सिंपल सा डाउनलोड करना है। जैसे आप डाउनलोड करेंगे, अब मैं आपको दिखा दूँ इसके सामने। जैसे आप यहाँ पर डाउनलोड करके आएंगे, देखिए ये फॉर्म किस चीज़ का है, Union Bank of India data updation form under complete K Y C. K Y C भी हो जाएगी इस वाले फॉर्म से, साथ ही में साथ ही साथ आपका जो डेटा है वो भी आप अपडेट कर पाएंगे। अब यहाँ पर आपको मैं बता दूँ कि यूनियन bank का मैं अभी मैं बता रहा हूँ, ऐसे ही अभी मैं स्टेट bank का बताऊँगा, बट जैसा कि आपने पीछे वीडियो में सुन लिया है, यहाँ पर online नहीं होता है। सिर्फ आप सिर्फ आप सोच रहे हैं कि केवल मैं अपने बैंकिंग एप्लीकेशन से या फिर इंटरनेट बैंकिंग से कर लूँ तो online नहीं होता है, ठीक है। बंद हो चुका है सारे ऑप्शंस। पहले आता था दो तीन साल पहले, बट अभी नहीं, अभी आपको ऑफलाइन ही करना पड़ेगा। तो ये है वो फॉर्म, इसको आपको फिल कैसे करना है चलिए वो मैं आपको समझा देता हूँ। तो यहाँ पर आपको ना अपना नाम देना है, अपना एड्रेस देना है, अपना कस्टमर आईडी जो आपके पासबुक पर मेंशन होता है वो देना है, और ये आपका account नंबर ये भी आपके पासबुक पर मौजूद होता है।
यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि एक ऑप्शन आ रहा है there is no changes in my current address, तो आपको यहाँ पर टिक कर देना है। अगर आपके एड्रेस में कोई बदलाव नहीं है तो आपको यहाँ पर जो है टिक कर देना है कुछ इस तरीके से इस वाले बॉक्स में, ठीक है। उसके बाद आप यहाँ पर देख पा रहे हैं कि आपका मेलिंग एड्रेस चेंज हुआ है तो फिर आपको इसमें फिल करना है। अगर चेंज नहीं हुआ तो आपको कुछ भी फिल नहीं करना है, ठीक है। अब यहाँ पर आपको ऐसे नीचे स्क्रॉल करके आना है। अगर मान लीजिए आप मोबाइल नंबर अपडेट करना है तो आपको यहाँ पर जो है इंटर कर देना है मोबाइल नंबर इस वाले जगह पर, ठीक है। जीमेल आईडी बदलना है तो यहाँ पर इंटर करना है। आपको फादर नेम, मदर नेम यहाँ पर आपको इंटर कर देना है। अब जो मेन है सबसे जिस वजह से हम ये वाला वीडियो बना रहे हैं वो है ये date of birth वाला ये बॉक्स। तो आपको date of birth बदलना है तो हंड्रेड परसेंट आपको यहाँ पर अपना नया वाला जो date of birth है उसको इंटर कर लेना है। साथ ही में यहाँ पर जो ये सारी चीज़ें हैं आपको रेसिडेंट, इसमें आप इंडिया लिख सकते हैं, ठीक है। यानी कि आप थोड़ा बहुत चीज़ें जो यहाँ से है इसके ऊपर, इसको अगर एड्रेस बदलना है तभी भरेंगे, लेकिन इसके नीचे मोबाइल नंबर के नीचे ये सारी चीज़ें आपको भरनी पड़ेंगी, ठीक है, जैसे कि वो लोग वेरीफाई कर पाए। अब उसके बाद अगर आप लोग अपना पैन भी लिंक करवाना चाहते हो तो यहाँ पर अपना पैन कार्ड नंबर लिंक कर देंगे, यानी कि इंटर कर देंगे पहले से लिंक, तो फिर वहाँ पर कोई ज़रूरत नहीं है उसको डालने का। अब यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि प्रूफ ऑफ डॉक्यूमेंट सबमिटेड, आप इस वाले date of birth को अपडेट करने के लिए कौन सा डॉक्यूमेंट दे रहे हैं तो वो डॉक्यूमेंट का आपको नाम लिखना है। जैसे कि अगर आप आधार कार्ड दे रहे हैं तो यहाँ पर लिखना है आधार कार्ड, अगर आप पैन कार्ड दे रहे हैं तो लिख देना है पैन कार्ड। जो भी है कोई एक डॉक्यूमेंट आपको देना पड़ेगा। उसके बाद कंट्री रेसिडेंट, यहाँ पर आपको इंडिया लिख देना है और यहाँ पर ऑक्यूपेशन, आप काम कौन सा करते हैं तो जो भी आप हैं वो लिख देंगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर आप देखिए कि यहाँ पर कॉन्स्टिट्यूशन कैसा है आपका, तो यहाँ पर आप इंडिविजुअल चूज कर लेंगे। और यहाँ पर उसके बाद आप देख पा रहे हैं एनुअल इनकम, इसको आपको खाली छोड़ देना है। मेजर सोर्स ऑफ इनकम, इसको आपको खाली छोड़ देना है। और यहाँ पर आपको जो आप देख पा रहे हैं कि आपके अकाउंट पे फॉरेन से, विदेश से पैसा आता है तो आप अगर आता है तो यस करेंगे, नहीं आता है तो इसको यन वाला पे क्लिक, यहाँ पे यन क्लिक कर देंगे, ठीक है, ऐसे यन लिख देना है इसमें। उसके बाद अगर आप देख पा रहे हैं कि विदेश से पैसा आता है तो उसमें कौन सा कंट्री से आता है वो भी मेंशन करना है, नहीं आता है तो आप यहाँ पर कुछ भी नहीं फिल करेंगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि नेचर ऑफ इनएक्टिविटी, इसको भी आपको ऐसे ही खाली छोड़ देना है। अब आपको ऐसे नीचे स्क्रॉल करके आना है और यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि आपको ऑप्शन दिख रहा है अकाउंट नंबर का, तो यहाँ पर दोबारा से आपको अपना अकाउंट नंबर देना है और यहाँ पर आपको अपना सिग्नेचर करना है। वो सिग्नेचर आपको करना है जो सिग्नेचर आपके bank account में होगा पहले से, ठीक है। साथ ही में यहाँ पर आपको अपना डेट लिखना है, यहाँ पर अपना फ़ोटो लगा देना है। इतना करने के बाद ये वाले फॉर्म के साथ, इस वाले फॉर्म के साथ आपको जो भी डॉक्यूमेंट यहाँ पर आप अपना अपडेशन के लिए देंगे, जैसे कि यहाँ पर पूछा गया था कि आप कौन सा डॉक्यूमेंट इसके सपोर्ट में देंगे, तो वहाँ पर आपको बता देना है वही वाला डॉक्यूमेंट का टू कॉपी लगा के आपको इस वाले फॉर्म को जमा करना है अपने ब्रांच में। जैसे कि अगर आप अपना आधार कार्ड लगा रहे हैं तो आपको अपना आधार कार्ड का फ्रंट और बैक दोनों का टू कॉपी करवाना है और इस वाले फॉर्म के साथ उसको पंच करके अपने ब्रांच में सबमिट कर देना है। सबमिट करने के बाद यहाँ पर 24 से 48 घंटे में आपका जो DOB है वो अपडेट हो जाएगा, यानी कि date of birth successfully update हो जाएगा। तो यार कुछ इस तरीके से यूनियन बैंक में अपडेट करना होता है। अब चलिए मैं आपको बता देता हूँ यहाँ पर स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के बारे में। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि इसको मैंने भी पहले से सर्च कर रखा है।
और इधर आप देख पा रहे हैं यहाँ पर भी आपको वही सर्च करना है K Y C form S B I. और यहाँ पर आप देख पा रहे हैं नो योर क्लाइंट, यहाँ पर आपको सामने ऑप्शन आ रहा है application for application form for individual, यानी कि जो नॉर्मल आदमी है उसके लिए यहाँ पर के वाई सी वाला फॉर्म, ठीक है। तो आपको यहाँ पर क्लिक कर लेना है और इसको डाउनलोड कर लेना है पीडीएफ को। जैसे आप आपको डाउनलोड पे क्लिक करेंगे, जैसे आप डाउनलोड पे क्लिक करेंगे कुछ इस तरीके से पेज खुल के आ जाएगा। और यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि ये दो पेजेस में आ रहा है, ठीक है। तो मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि ये वाला जो फॉर्म है आप खुद से प्रिंट ना करिए, ठीक है। आप अपने ब्रांच में जाइए, मैं आपको बता रहा हूँ कि ऐसा ही फॉर्म आपको वहाँ पर मिल जाएगा फ्री में, तो आपको पैसे खर्च करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। अब यहाँ पर आप देख पा रहे हैं ऊपर में आपको मैं दिखा देता हूँ कि ये वाला फॉर्म किस काम में आता है। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं know your client K Y C application form, और यहाँ पर आप देख पा रहे हैं चेंज रिक्वेस्ट का। तो हमें यहाँ पर अपना date of birth बदलना है, चेंज करना है। साथ ही में अगर आपको कोई नया काम करना है तो यहाँ पर न्यू वाले पर टिक करना है। अगर आपको कुछ बदलाव करना है तो आपको चेंज वाले पे ऐसे टिक कर देना है, ठीक है। जैसे आप टिक करेंगे अब आपका काम यहाँ पर हो जाएगा। अब यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि सारी चीज़ें आपको कुछ इस तरीके से शो हो रही हैं। अब यहाँ पर आप देखिए कि चेंज और करेक्शन के लिए ज़्यादातर ये वाला फॉर्म जो है वो इस्तेमाल होता है और इसका आप चलिए हम आपको बताते हैं डिटेल में सारी चीज़ें। तो सबसे पहले यहाँ पर आपको अपना नाम दे देना है, यहाँ पर आपको अपने फादर का नाम दे देना है, यहाँ पर अपना जेंडर बता देना है, यहाँ पर आपका मैरिटल स्टेटस क्या है, सिंगल है, मैरिड है वो बताना है, नेशनैलिटी इंडियन है वो बता देना है, स्टेटस क्या है, आप कहाँ पर रहते हैं तो आप बता देना कि अपने ही घर पर रहते हैं। यहाँ पर आपको अपना पैन कार्ड नंबर दे देना है, यहाँ पर आपको अपना आधार नंबर देना है। और यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि आप कौन सा प्रूफ जो है कि यहाँ पर सबमिट करने वाले हैं रिक्वेस्ट के लिए। तो अगर आप पैन कार्ड देना चाहते हैं तो पैन कार्ड लिख दीजिए। पैन कार्ड के अलावा अगर आप कोई भी डॉक्यूमेंट देना चाहते हैं तो यहाँ पर अदर्स पे क्लिक करके अगर आप आधार देना चाहते हैं आधार कार्ड, तो यहाँ पर आपको आधार कार्ड लिखना पड़ेगा, ठीक है। और साथ ही में यहाँ पर आपको अपना एक फ़ोटोग्राफ अपडेट कर देना होगा। अब मैं आपको बता दूं यहाँ पर जो मेन चीज़ है, यहाँ पर हमने ऊपर ही मिस कर दिया है date of birth. आप देख पा रहे हैं कि यहीं पर हमको अपना date of birth नया वाला इंटर कर देना है और उसी के हिसाब से आपको यहाँ पर डॉक्यूमेंट इंटर करना है, यानी कि डॉक्यूमेंट सबमिट करना है। डॉक्यूमेंट में आप यहाँ पर पैन कार्ड, जैसे कि आप देख पा रहे हैं date of birth इंटर मतलब पैन कार्ड और यहाँ पर आधार कार्ड, दोनों में से आप कोई एक डॉक्यूमेंट सबमिट करिए जिसमें आपका सही सही वाला जो है date of birth mention है, जो आपको जिसके हिसाब से जिसके बेस पे आपको चेंज करवाना है, तो वो चीज़ आप ध्यान रखिए। इतना करते ही आपका जो date of birth वाला काम है वो लगभग हो जाएगा। अब यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि यहाँ से ये पूछ रहा है कि क्या आप अपना एड्रेस भी बदलना चाहते हैं। अगर आपको कुछ भी नहीं बदलाव करना है तो इसको आपको खाली छोड़ देना है। साथ ही में कॉन्टैक्ट डिटेल्स अगर आप बदलना चाहते हैं, इसको भी अगर आपको कुछ भी बदलाव नहीं करना तो इसको भी खाली छोड़ देना है। परमानेंट एड्रेस भी आपको खाली छोड़ देना है। इतना करने के बाद आपको जस्ट ऐसे नीचे स्क्रॉल करके आना है और यहाँ पर दो तीन चीज़ें पूछ रही है, जैसे कि आपका यहाँ पर एनुअल इनकम क्या है, वो सारी चीज़ें। तो यहाँ पर अगर आपको कुछ इसमें बदलाव करना है तो इसको आप फिल करेंगे। ऑक्यूपेशन में आपको अपने बदलाव करना है तो यहाँ पर टिक करना है। ये जो आगे आपको आगे टिक दिख रहा है इन सब के आगे पहले यहाँ पर आपको टिक करना पड़ेगा। जिस जिसके आगे आप यहाँ पर टिक करेंगे, जैसे कि मान लीजिए अगर आपको date of birth बदलना है तो आपको इस पर टिक करना पड़ेगा पहले, उसके बाद फिर यहाँ पर आपको आके अपना date of birth fill करना पड़ेगा। तो जिसमें भी आपको बदलाव करना है उसके आगे आपको इस तरीके से टिक करना है, ये जो दिखा हुआ है। अगर इस पर आप टिक नहीं करेंगे तो आपका बदलाव के अंतर्गत ये वाला चीज़ नहीं लिया जाएगा।
ठीक है। बाकी इसमें आपको कुछ बदलना हो तो यहाँ पर आप टिक करना है। जैसे मान लीजिए आप क्या करते हैं, मान लीजिए आप बिजनेस करते हैं, गवर्नमेंट जॉब करते हैं, प्राइवेट सेक्टर में, हाउस वाइफ है, स्टूडेंट है, जो भी आप यहाँ पर कर सकते हैं। बाकी मेरे हिसाब से आप सारा का सारा चीज़ खाली छोड़ दीजिए। उसके बाद यहाँ पर देखिए कि ये वाला डिक्लेरेशन आ रहा है तो इसको आपको फिल करना पड़ेगा। ये वाला जो डिक्लेरेशन है इसमें आपको जो है अपना नया वाला date of birth जो है यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि यहाँ पर सबमिट करना पड़ेगा, ये वाला देख पा रहे हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको क्या करना है, अपना सिग्नेचर जो है वो डन कर देना है। और उसके बाद आप देख पा रहे हैं कि ये जो नीचे लिखा हुआ है फॉर ऑफिस यूज ओनली, इस वाले में आपको कुछ नहीं करना है। इसमें बैंक के कर्मचारी का काम होता है, ये सारी डिटेल्स बैंक के कर्मचारी जो हैं वो लोग फिल करेंगे। तो सारी चीज़ें यहाँ से आपका जो है सारा काम कर लेंगे। अब इतना करने के बाद यहाँ पर आपको लास्ट में जो है क्या करना है, आपको मैंने बता दिया कि यहाँ पर आपको सिग्नेचर करना है। यहाँ पर आपको अपना डेट मेंशन कर देना है, नहीं भी मेंशन करेंगे कोई बात नहीं है, बस इतना इस वाले फॉर्म को करना है। और इस वाले फॉर्म को फिल करते टाइम आपको ध्यान रखना है कि यहाँ पर जो भी डॉक्यूमेंट आप सबमिट कर रहे हैं जैसे कि पैन कार्ड, तो इसका फोटो स्टेट या इसका टू कॉपी आपके पास होना चाहिए और उस वाले टू कॉपी पे आप भी अपना साइन करेंगे और फिर इस वाले फॉर्म को अपने ब्रांच में जो भी लोग होंगे वहाँ पर आप किसी को दे सकते हैं, वो वहाँ पर आपका successfully date of birth update कर देंगे। अब मैं आपको बता दूं कि इसी तरीके से आपका किसी और भी बैंक का हो, किसी भी और बैंक में आपको अपना चेंज करना हो date of birth, आप लोग कर सकते हैं। सिंपल सा आपको के वाई सी फॉर्म के जरिए ही यहाँ पर होता है। जैसे कि मैं अगर दिखा देता हूँ एक बार से, K Y C form I C I C I bank, ठीक है। तो इस तरीके से आप देख पा रहे हैं कि के वाई सी फॉर्म आ जाएगा आई सी आई सी आई बैंक का। इसका भी मैं पी डी एफ आपको एक बार शो करवा देता हूँ जल्दी से। तो इधर आप देख पा रहे हैं कि कुछ इस तरीके से ये सारा चीज़ आ गया है खुल के, और यहाँ पर भी आपसे सारी चीज़ें जो है ऐसे ही मिल जाएंगी। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं इसमें भी आपको date of birth का ऑप्शन है, सेम एज एस बी आई की तरह यहाँ पर भी इस तरीके से ये वाला फॉर्म है, आप देख पा रहे हैं आई सी आई सी आई बैंक का भी। और बहुत ही तगड़ा चीज़ है ये, आसानी से एकदम आपका जो है date of birth update हो जाएगा। तो इस तरीके से आपको अपने bank account में date of birth को अपडेट करना है। मैंने यहाँ पर तीन बैंकों का शो करवा दिया है, Union Bank of India, State Bank of India और आई सी आई सी आई बैंक। आपका कोई और बैंक हो तो हमें कमेंट करिएगा या फिर यही वाला प्रोसेस फॉलो करिएगा, आपका भी यहाँ पर bank account में डिटेल चेंज हो जाएगा, date of birth change हो जाएगा। आज की इस वाले वीडियो को हमें एंड करते हैं, मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड thank you.